हलो बच्चों कैसे हो आप लोग मैं प्रतिमा कुछ वागा फिर से आएँ आपके लिए एक और नहीं वीडियो लिएकर और इस वीडियो में आज हम जानेंगे बर्थडे में यूज होने वाले सभी समानों के नाम किंती और इंग्लिश में तो अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथी साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि ऐसे ही आने वाली नहीं वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले लिया है जनम दिन पत्रिका जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं बर्थडे काड़ नेक्स्ट है जनम दिन केक जिसको हम उगलिश में बोलते हैंfire बर्थ डे केक नेक्स्ट है मोम बत्ती जिसको हम उगलिश में बोलते हैं candle, candle, next है, चाकू, जिसको हम इंगलिश में बोलते हैं, knife, knife, अगला है, गुबारा, जिसको हम इंगलिश में बोलते हैं, बलून, बलून, next है, उपहार या तौफा, जिसको हम इंगलिश में बोलते हैं, gift, gift, अगला है, जनम दिन की टोपी, जिसको हम इंगलिश में बोलते हैं, birthday hat, बर्थदे हैट, अगला है, उपहार टैग, जिसको हम इंगलिश में बोलते हैं, gift tag, next है, जनम दिन का मुखोटा, जिसको हम इंगलिश में बोलते हैं, birthday mask, next है, जिसको हम इंगलिश में बोलते हैं, ribbon, next है, कैची, जिसको हम इंगलिश में बोलते हैं, scissors, अगला है, पट्टियां, जिसको हम इंगलिश में बोलते हैं, streamer, next है, कुर्सी, जिसको हम इंगलिश में बोलते हैं, जिसको हम इंगलिश में बोलते हैं, टेबल, टेबल, next है, बिस्कुट, जिसको हम इंगलिश में बोलते हैं, बिस्किट, बिस्किट, अगला है, चॉकलेट, जिसको हम इंगलिश में बी चॉकलेट ही बोलते हैं, चॉकलेट, अगला है, टॉफी, जिसको हम इंगलिश में कैंडी बोलते हैं, कैंडी नेक्स्ट है मिठाई जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं स्वीट अगला है फल जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं फ्रूट फ्रूट नेक्स्ट है कुलफी जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं आईस क्रीम इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई